गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग PHP में फंक्शंस को देखेंगे कि फंक्शंस क्या होते हैं, और मैं यहाँ पर जल्दी से बिना टाइम को वेस्ट करते हुए functions dot P H P करके एक फ़ाइल यहाँ पर बना लूँगा, ठीक है। गाइस अगर आप लोगों ने अभी तक ये PHP की जो मेरी ट्यूटोरियल playlist है ये एक्सेस नहीं करी है बाय एनी चांस, तो आप इसको ज़रूर एक्सेस करें, क्योंकि यही वो जगह है जहाँ पर मैंने सारे के सारे PHP की वीडियोस डाले हुए हैं। अब मैं जल्दी से आप बिना टाइम वेस्ट करते हुए अपने इस फंक्शंस पे आऊँगा और इसको खोलूँगा, और इसको खोलने के बाद मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि अपना PHP को जिस तरह से लिखूँगा और उसके बाद इस तरह से मैं सेव कर लूँगा, ठीक है। और मैं यहाँ पर एको लिखूँगा welcome to PHP tutorials on function semicolon control S to save. अब यहाँ पर मैं इसको रिलोड करूँगा तो यहाँ पर मुझे दिखाई देगा welcome to PHP tutorial on functions, ठीक है। ट्यूटोरियल सिंगुलर है, ठीक है, कोई बात नहीं, यहाँ पर अंग्रेज़ी का ट्यूटोरियल नहीं है तो गलत इंग्लिश भी हम लोग लिखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, बस हिंदी गलत नहीं बोलना है, ठीक है। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, अब बात करेंगे फंक्शंस की कि क्या होता है। देखो क्या होता है, जब एक प्रोग्रामर प्रोग्रामिंग करता है ना, तब उसके पास बहुत सारी चीज़ें होती हैं करने के लिए। जैसे मान लो कि मैं एक बहुत बड़ी एप्लीकेशन बना रहा हूँ, एक ई कॉमर्स स्टोर बना रहा हूँ PHP में, और मुझे क्या क्या करना है, मुझे पेमेंट्स को लेना है और ऑर्डर्स को प्रोसेस करना है। मान लो मेरे पास अलग-अलग तरह के ऑर्डर्स आते हैं, फ़ोन का कोई ऑर्डर आता है, अगर फ़ोन का ऑर्डर आता है तो मैं कुछ करता हूँ, और अगर मान लो मेरे पास बुक का ऑर्डर आता है तो हो सकता है मैं डायरेक्टली बुक को जो है शिप कर दूँ, फ़ोन का ऑर्डर आए तो हो सकता है मैं उसका एक ऊपर से आगे ऑर्डर प्लेस करूँ। तो बहुत तरह की चीज़ें होती हैं, और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि across different types of order common होंगी। जैसे कि अगर मान लो मैं फ़ोन मंगा रहा हूँ, तो मान लो मैंने फ़ोन का ऑर्डर प्लेस किया और पेन का ऑर्डर प्लेस किया, तो दोनों में कुछ ना कुछ सिमिलैरिटी रहेगी, और मैं चाहूँगा नहीं कि मेरी वो जो सिमिलैरिटी है उसको मैं कॉपी पेस्ट बार बार करता रहूँ। मैं चाहूँगा कि वो जो चीज़ सबके लिए हो रही है वो एक फंक्शन के अंदर रैप हो जाए, यानी कि कोई ऐसी चीज़ के अंदर रैप हो जाए जिसके अंदर से मैं उसको कभी भी कॉल कर सकूँ। अब इस बात का क्या मतलब है? इस बात का मतलब ये है कि मान लो अगर मेरे पास एक फंक्शन है यहाँ पर, जैसे मान लो मैं आप लोगों को एक एग्जांपल देता हूँ। मान लो कि मेरे पास एक क्लास है, उस क्लास में मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, और वो स्टूडेंट्स क्या करते हैं, अपने सारे सब्जेक्ट्स के मार्क्स मुझे बताते हैं, और मैं एक एक करके उनके जो मार्क्स हैं उनको सम करता हूँ, उनके एवरेज मार्क्स बताता हूँ, ये बताता हूँ कि उनका परसेंटाइल कितना है, ये बताता हूँ कि उनका ग्रोथ कितना हुआ है इस बार। तो अगर मैं ये चीज़, मेरे पास मान लो 100 स्टूडेंट्स हैं, तो मैं ये चीज़ 100 स्टूडेंट्स के लिए नहीं करना चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि मैं ये चीज़ करूँ किसके लिए, सिर्फ एक चीज़ के लिए करूँ, और बाकी मैं बार-बार जो है उसको रिपीटेडली फंक्शंस की मदद से मैं उस कोड को सबके लिए रन करूँ। अब यहाँ पर मैं एक फंक्शन लिखकर आपको दिखाता हूँ, तब ये ज़्यादा अच्छे से आप लोगों को समझ में आएगा। तो मैं यहाँ पर प्रोसेस मार्क्स करके एक बनाऊँगा फंक्शन, और ये प्रोसेस मार्क्स क्या लेगा, एक एरे लेगा किसका, ये एक एरे लेगा मार्क्स का, ठीक है। तो मैं इसका नाम मार्क्स एरे रख देता हूँ, मार्क्स एरे रख देता हूँ इसका नाम, और मार्क्स एरे मैंने इसका नाम रख दिया है। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसको पास करूँगा सारे मार्क्स, ठीक है। तो मान लो ये अभी के लिए क्या करता है कि सिर्फ सम निकालता है सबका, तो मैं लिखूंगा dollar sum is equal to zero, और मैं लिखूंगा एक फॉर लूप लगाऊंगा, मैं लिखूंगा फॉर ईच। इनफैक्ट मैं जो फॉर ईच है ना उसको स्निपेट से इस्तेमाल कर लूँगा। उससे क्या होगा कि मैं सारे के सारे जो मेरे एरे की वैल्यूज़ हैं उनको सम में जोड़ पाऊँगा। प्लस इज इक्वल टू मैं लिख दूंगा डॉलर वैल्यू, ठीक है। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, लिख दूंगा रिटर्न वैल्यू, ठीक है। और डॉलर लगाना कभी मत भूलना। अगर आप दूसरी लैंग्वेजेस से आते हो तो यार भूल सकते हो डॉलर लगाना, but and that's totally fine यार, ठीक है। अगर मैं अभी इसको रन करूँ तो कुछ नहीं होगा, क्योंकि एक फंक्शन जब हम सिर्फ डिफाइन करते हैं तब कुछ नहीं होता है। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये सिर्फ मैंने एक फंक्शन डिफाइन किया है। मैंने कहा है कि भाई देखो ऐसा है, ऐसा एक फंक्शन एग्जिस्ट करता है, मुझे इस फंक्शन को रन करना पड़ेगा एक एरे के लिए। तो मान लो मेरे पास रोहन नाम का एक एरे है, जिसमें क्या है, जिसमें रोहन के मार्क्स हैं 34, ये आउट ऑफ 100 है बाय the way, ठीक है। तो ये अच्छा स्टूडेंट है नहीं, तो इसके 34 मार्क्स आ रहे हैं, 45 आ रहे हैं, 12 भी ला रहा है मार्क्स, शर्म भी नहीं आती, 93 मार्क्स भी ला रहा है, ठीक है। तो हर तरह के मार्क्स ये हर तरह के सब्जेक्ट्स में लाता है। ये जो 98 मार्क्स हैं इसकी बंगाली में है, और 93 जो है इसके हिंदी में है, और बाकी सब ये मैथ्स वैथ्स वाले सब्जेक्ट हैं। 98 भी हैं बाय the way, वो सोच वो फिजिकल एजुकेशन में है, ठीक है। तो ये सारे के सारे मार्क्स हैं इसके, और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, प्रोसेस मार्क्स लिखूँगा, और उसके बाद मैं यहाँ पर डाल दूंगा डॉलर, अ, रोहन दास, और यहाँ पे भी दास लिख देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर मैं सेमी कॉलन लगाऊंगा और मैं यहाँ पर लिखूंगा dollar average, sorry dollar sum marks is equal to ये, और मैं लिखूंगा एको, यहाँ पर लिखूंगा total marks scored by Rohan out of 600। By the way 6 subjects हैं तो 100-100 के हिसाब से देखा जाए तो 600 मार्क्स हो गए। इस यहाँ पर मैं लिख दूंगा सम मार्क्स, ठीक है। और एक सेमी कॉलन लगाना अगर आप भूलेंगे तो मतलब मत भूलना, ठीक है। भूलेंगे तो क्या होगा, तो वो बात अलग है। देखो ये कह रहा है कि लाइन नंबर 6 में कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो लाइन नंबर 6 में क्या प्रॉब्लम आ रही है मैं देख रहा हूँ। लाइन नंबर 6 में कोई प्रॉब्लम आ रही है, ओके। तो डॉलर वेरिएबल नहीं, मुझे यहाँ पर डॉलर मार्क्स एरे करना है, ठीक है। और अभी मैं रिलोड करूँगा तो ये देखो यहाँ पर total marks scored by Rohan out of 600 is 93 आ रहा है। तो बेसिकली इसने क्या किया, मेरे फंक्शन ने इस एरे को लेकर गया और प्रोसेस मार्क्स करके मुझे वैल्यू रिटर्न में दे दी। तो जो भी ये वैल्यू रिटर्न होके कैलकुलेट होके आएगी वो यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है, रोहन दास के अंदर। अब मान लो हैरी नाम का एक मैं बना रहा हूँ वेरिएबल, ठीक है। और हैरी के मार्क्स कितने हैं? 99, 98, 93 और उसके बाद 94, ठीक है। और उसके बाद थोड़ा बंगाली नहीं आती है तो 17 हो गई बंगाली में, 92, ठीक है। तो इस तरह से ये मार्क्स हैं, ठीक है। बाकी सब सब्जेक्ट्स में एकदम बाय the way Hindi में 100 देना पड़ेगा मुझे अपने आप को, तो हिंदी में मैंने 100 दे दिए अपने आप को और ये मेरे मार्क्स हैं। और मैं यहाँ पर लिखूँगा सम मार्क्स हैरी, ठीक है, is equal to process marks नाम का जो फंक्शन है उसको मैं लिखूँगा और यहाँ पर लिख दूंगा हैरी, ठीक है। और डॉलर हैरी मुझे लिखना चाहिए यहाँ पर, और यहाँ पर सेमी कोलन लगाऊंगा और एक बी आर भी यहाँ पर लगा लेते हैं, जो मैंने यहाँ पर लिखा है ना, इसमें एक बी आर लगाएंगे तो नई लाइन में आएगा। Total marks scored by Rohan Das out of 600 is this much, और यहाँ पर हैरी भी लिखना पड़ेगा, रोहन का नाम भी कैपिटल कर देते हैं। सेव किया, रिलोड किया और आप लोग देखो total marks scored by Harry out of 600 is 100। ये क्यों, ये क्यों हुआ, ये क्या प्रॉब्लम आई? Sum marks Harry is equal to process marks Harry, और मैंने यहाँ पर sum plus is equal to value किया मार्क्स हैरी। ओके, तो मैंने यहाँ पर एक गलती कर दी है, मुझे यहाँ पर रिटर्न करना चाहिए सम, क्योंकि मैं सम को चाहता हूँ कि जो मेरा ये आ, सम मार्क्स है उसके अंदर सम आए। तो अभी अगर मैं इसको रिफ्रेश करूँगा तो आप लोग देखो 380 आए हैं रोहन के और 501 आए हैं हैरी के। हा हा हा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हमारी जो रिटर्न वैल्यू है प्रोसेस मार्क्स की वो हमारी आ चुकी है इस वेरिएबल में, सम नाम के वेरिएबल में, जो कि वापस से पास हो गया वहाँ पर जहाँ पर ये कॉल हुआ था। तो फंक्शन कॉल को समझते हैं, देखो कैसे कॉल होता है फंक्शन। एक बार आपने ये फंक्शन लिखा, जब आपका यहाँ पर कंट्रोल आएगा सबसे पहले वो इसको प्रिंट करेगा, इसमें आप लोगों को कोई भी डाउट अभी तक नहीं होगा। फिर वो फंक्शन को इग्नोर करेगा क्योंकि फंक्शन कॉल नहीं हो रहा है, सिर्फ डिफाइन हो रहा है। तो प्रोसेस मार्क्स नाम का कोई फंक्शन डिफाइन हो रहा है तो वो इग्नोर करेगा। फिर जैसे आपने कहा रोहन दास एक एरे है और आपने कहा sum marks is equal to process marks Rohan Das, तो ये बोलेगा प्रोसेस मार्क्स कहाँ पर है, उसको ज़रा ये रोहन दास पकड़ाओ, तो रोहन दास कॉपी हो जाएगा मार्क्स एरे में। और उसके बाद ये पूरा कोड जब रन होगा तो सम की वैल्यू निकल के आएगी, जो हमारी आई है यहाँ पर 380, वो निकल कर आएगी और ये रिटर्न हो जाएगा सम में। तो होगा क्या कि जो प्रोसेस मार्क्स रोहन दास है रिप्लेस हो जाएगा इस सम वैल्यू से और ये जो वेरिएबल्स हैं ये सब डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। सिमिलरली जैसे ये दूसरा प्रोसेस मार्क्स रन होगा, जो, जो डॉलर हैरी था, यानी कि ये जो मैंने हाईलाइट किया है अभी, ये जो वैल्यू है, यानी कि ये जो एरे है, ये कॉपी होके कहाँ जाएगी? ये यहाँ पर आ जाएगी मार्क्स एरे में, यानी कि मार्क्स एरे अब ये हो जाएगा और ये फ़ंक्शन मार्क्स एरे के लिए चलेगा पूरा। चलने के बाद जो भी सम आएगा वो इसको यहाँ पर मिल जाएगा। तो जो भी सम है वो यहाँ पर रिप्लेस हो जाएगा और सम मार्क्स हैरी की वैल्यू वो हो जाएगी, जो कि इस केस में फाइव हंड्रेड वन है। सो आई होप कि ये फ़ंक्शन कैसे रन होता है ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। सो गाइस अगर एक और एग्जांपल मैं देखूँ यहाँ पर आप लोगों को दिखाऊँ तो वो हो जाएगा मेरे पास एवरेज मार्क्स का। तो यहाँ पर प्रोसेस मार्क्स ना लिख के अगर मैं एक दूसरा फ़ंक्शन बनाऊँ जिसका नाम मैं रखूँ एवरेज मार्क्स, तो मैं उसको रख दूँगा ए वी जी मार्क्स। और यहाँ पर बेसिकली मैं क्या करूँगा, एक और वेरिएबल बनाऊँगा dollar I is equal to कर दूँगा मैं यहाँ पर ज़ीरो, ठीक है, और सॉरी वन कर दूँगा। तो जितने भी मेरे जितनी बार भी ये लूप रन होगा उतनी बार मेरा आई जो है इंक्रीमेंट होता जाएगा। और फाइनली मैं क्या करूँगा, डिवाइड कर दूंगा डॉलर आई से, ठीक है, तो ये मेरे एवरेज मार्क्स हो जाएंगे। सो यहाँ पर मैं कर क्या रहा हूँ, मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ कि जितनी भी वैल्यूज़ हैं, जो भी साइज़ है मेरे एरे का, उससे मैं डिवाइड कर दे रहा हूँ। तो मैं इसको यहाँ पर एरे की जो लेंथ है, जो काउंट है, उससे भी डिवाइड कर सकता था, लेकिन मैंने अभी जो काउंट है वो फॉर ईच के अंदर एक आई वेरिएबल बना के देख ली है। तो अगर दो वैल्यूज़ हैं तो आई की वैल्यू दो होगी और जो मेरी जो दो मार्क्स की वैल्यूज़ हैं वो दो से डिवाइड हो जाएंगी। तो एवरेज का मतलब होता है जितनी वैल्यूज़ हैं सम को उससे डिवाइड कर दो, ठीक है। तो अगर वन टू थ्री है तो उसका एवरेज हो जाएगा one plus two plus three divided by three, जो कि हमारे पास होता है टू, ठीक है। तो six divided by three two हो जाएगा, इसलिए वन टू और थ्री का एवरेज क्या होता है, टू होता है, ठीक है। सो आई होप कि आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी और आप लोग यहाँ पर जो है एवरेज मार्क्स को भी रन कर पाएंगे। तो अगर मैं इसको एवरेज मार्क्स कर दूँ, प्रोसेस मार्क्स ना करके एवरेज मार्क्स कर दूँ, और इनफैक्ट मैं इसको ऐसे नहीं करूँगा, मैं इसको नीचे रेप्लिकेट करके करूँगा, वरना क्या होगा कि आप लोग, मैं नहीं चाहता कि ये जो कोड है इसका एक्सेस आपको ना मिले, मैं चाहता हूँ आपको इसका एक्सेस मिले। इस तरह से मैंने किया, इसको रिलोड करूँगा और यहाँ पर देखो ये मेरे एवरेज मार्क्स आ गए, सेवेंटी वन मेरे हैं, फिफ्टी फोर रोहन दास के हैं। और ये फिफ्टी फोर इसके इसलिए हैं क्योंकि इसकी ये जो एक सब्जेक्ट है बंगाली, उसमें बहुत ज़्यादा मार्क्स आए हैं इसके। सो, अब यहाँ पर होगा क्या कि जो ये फंक्शन है एवरेज मार्क्स, ये सम करेगा सबसे पहले और उसके बाद डिवाइड करेगा जितनी भी वैल्यूज़ हैं उनसे। सो आई होप कि ये क्लियर हो गया होगा और आप लोग जो है अपने फंक्शन सब बना पाएंगे और फंक्शंस को आप लोग अप्रिशिएट कर पाए होंगे कि फंक्शन क्या होता है, फंक्शन क्यों यूज़ किया जाता है और फंक्शन कोड रीयूजेबिलिटी को किस तरह से इन्हांस करता है। अब यहाँ पर मैंने प्रोसेस मार्क्स और एवरेज मार्क्स को काफ़ी सिमिलर बनाया है, बट प्रैक्टिकली मैं इसको इतना सिमिलर नहीं बनाऊंगा, ये जस्ट एक एग्जाम्पल था। हम लोग जब प्रोडक्शन प्रोग्राम्स अपने लिखेंगे वो टोटली डिफरेंट होंगे और हम लोग कुछ इनबिल्ट फंक्शंस का भी इस्तेमाल करेंगे PHP के अंदर। तो इनबिल्ट फंक्शंस क्या होते हैं, जो कि ऑलरेडी हमारे पास PHP में बिना लिखे हमें मिलते हैं। इनबिल्ट फंक्शंस का अगर एग्जाम्पल हम लोग देखें तो मैंने आप लोगों को अपने पिछले वीडियो में दिखाया था, आ, कौन से वीडियो में मैंने आपको दिखाया था, फॉर लूप वाले वीडियो में मैंने आप लोगों को दिखाया था, जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि एक एरे की लेंथ जो है वो आप लोग काउंट फंक्शन की मदद से किस तरह से निकाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आप लोगों को ये दिखाता हूँ, काउंट फंक्शन का मैंने यूज़ किया था और ये फंक्शन मैंने कहीं बनाया नहीं था, ये फंक्शन मुझे ऑलरेडी मिला था, ये इनबिल्ट फंक्शन है, यानी कि जो PHP में पहले से मौजूद है, आपको कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो ये होते हैं इनबिल्ट फंक्शंस, काफ़ी यूज़फुल होते हैं और आप लोगों को एक काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस देते हैं, क्योंकि कुछ कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि आपको करनी ही पड़ती हैं जब आप एक प्रोग्रामर हैं, एक प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, तो उस केस में जो है ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाता है। सो आई होप कि ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई होगी, क्लियर हो गई होगी। अगर आप लोगों ने गाइज ये playlist अभी तक एक्सेस नहीं करी है तो आप ज़रूर कर लें एक्सेस इसको, और उसी के साथ साथ जो Source Code है वो भी आप लोगों को मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, जल्दी से जल्दी मैं अपलोड कर दूंगा। और अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.